यह देखिए यह रहा सार्क, सार्क मसली का बचाइब यह मसली देखिए यह है आसकर मसली यहां बोड में में इसन क्या हुआ है यह देखिए मूग कैसा खोल रहा है So, hey guys, welcome back to another vlog, I hope अच्छे से होंगे So, आसके बोड बोगिंग बहुती इंट्रेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज हम एक्स्पलोर करने वाले रांची का फीस हाउस यानि की मसली घर और वहां जाके करने वाला बोड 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 दिखाऊंगा, वहां का बहुती प्यारा वीव है अभी देख सकते हैं मैं रेडी होके आ चुका हूँ और जाने के लिए पूरा रेडी हूँ और फ्रेन लोग समारे रेडी हैं जाने के लिए आप लोग बाद में दिखाऊंगा कितने फ्रेन लोग है तो दोस्तो ये वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाली है आप लोग वीडियो को देखते रहिएगा बिचलते वीडियो की तरफ लेस्ट गो तो कोजीना तो ग्राचा चिंप पोरे वाली यार्टे रिसल्दी ए रों प्रोवारा फारे फुर्बो कोनी त्वाइ दिस्कोर्स सू हेंगाईज फाइनली में पहुंच चुका हूं रांचि मसली घर अभी देख सकते आभी मैं इस वक्त खाड़ा हूं और मांजी में मसली घर के पास वहारे पीछे जो यह है यह मसली घर का मेन गेट है अभी हम लोग सारे दोस्त आ चुके हैं आपको बताना चाहूंगो क कितने सारे फ्रेंड लोग जा रहे हैं między यह हैं हमारे सारे फ्रेंड लोग और वहां आगे कार पार्किंग है, वहां देखेंगे कितने चार्ज है कार का, हम लोग भी कार से आये, बट कार बहारी खड़ा कर दिये हैं, पता नहीं था कि अंदर जाने का रास्ता है कार का, यह देखिए, यह कार का पार्किंग है, कार जीब 20 रुपिया, बस का 30 रुपिया, साम 6 बज़े तक अपने वहां लेज आएंगे, इदर कार वगएरा लगा हुआ देख सकते हैं आप लोग, तो यह देख सकते हैं गाई, यह टिकेट काउंटर है, अभी हम लोग यहां से टिकेट पर्चेस करेंगे, छे टिकेट दीजिए छे, यह देख सकते हैं, सीन यहां का, क्या ही सीन है, क्या बताओं दोस्तों, इधर देखिए हमारा सलमान खान, तो गाइस, फैनली हम लोग ने टिकेट पर्चेस कर लिया, देख सकते हैं, पर टिकेट तीस रुपिया, और अभी हम आपको अंदर जाके दिखाएंगे, अंदर का वियू कैसा है, काफी सारे मसलियां मिलेंगे अंदर, चलते हैं वीडियो की तरफ, यह देख सकते हैं, यह देखिए, यहां से स्टार्ट हो जाता है, क्या ही सीन है, यहां से पहला फॉल गिरता था, बट अभी बंद है, देख सकते हैं, यह देखिए, रेड फीस है, बट पता नहीं कौन से नसल का है, फॉलादी नसल है, और अभी अंदर रीन कर रहे हैं, अभी देखेंगे अंदर सब सीसे में मसलिया, यह देखिए, यहां से स्टार्ट हो जाता है, तो फ्रेंड्स आप लोग यहां से रेडी रही हैंगा, आप लोग यहां दिखाएंगे पूरी मसलिया, देख सकते हैं सारे दोस्त लोग यहां फोटो ले रहे हैं मसलिया, यह देखिए यहां से, यह देखिए, प्लैंक है बॉडर्ट का, यह देखिए लोग यहां बॉडर्ट में भी नाम ने दिए हैं बॉडर्ट है बॉडर्ट का, यह मसली देखिए यह है आउसकर मसली यहां बोड में में इंसन किया हुआ है यह देखिए आपको मैं जूम करके थोड़ा पास आके दिखा रहा हूँ देखिए कैसा आजा भाई देखो देखो अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ यह कौन सी मचली है काफी बड़ा साइगे इस मचली का यह देखिए यह देखिए गाईस ऐसा लग रहा है यह बजार का मचली है यह बड़ा वो नहीं है यह अलग नसल का मचली है देख सकते हैं और यह देखिए यह रहा सार्क सार्क मचली का बच्चा है तो गाई यह देख सकते हैं यह पिराना मचली बहुत ही खुंखार मचली है यह एक पल में सिकार करता है सिकारी करने का बहुत सौक है इसे यह पिराना मचली है जो आप लोग फिल्मों में देखते होंगे इसे इसका पूरा बदन पर गोल्ड अवर किया हुआ है पूरा सोने का काम किया हुआ देख सकते हैं यह देखिए यह देखिए मूँ कैसा खोड़ रहा है यह कच्छुआ देख सकते हैं यहां से देखिए बहुत सारे छोटे छोटे मसलिया हैं बहुत सारे छोटे छोटे हैं इसमें देखिए इसमें तो मालूम भी नहीं पड़ रहा है और यह देखिए यहां यह लिखा हुगा कि रिफिया फोटो लेदे समय फ्लैस का उप्योग ना करें हो सकता है फ्लैस से इनकी आख में को इफेक्ट हो यह देख सकते हैं यह चन्न परिवार की मचलियों के सीर सांप के आकार के होते हैं और आप यह देखाने वालों दोस्तों यह बहुत ऐलग परकार की मचलिये बहुत अजुबा मचलिये देख सकते हैं अप अब शानकों में दिखाता हूं यह देखिए इस किस टाव का मचलिय है इसका नाम यह यह पूरा पढ़ सकते हैं आप इसके बारे में ही दिया हुआ है यह देख सकते हैं यह देख सकता है कैसा तेरता है यह देख सकते हैं इसी परगार के कुछ छोटे-छोटी विंडोस बनाए गए हैं यह देख सकते हैं इधर छोटे परजातियों की मचली यह सब है इसे कोछ पूटे-छोटे विंडोस टोटल विंडो 58 विंडो में मसली आ है 58 विंडो है देख सकते हैं फ्रेंश देख सकते हैं अभी मैं बाहर आचुका ओं सारी मसली आप लोग को दिखा दिया आप लोग ने मसली देख पी लिए होगा तो आप लोग कमेंट करके बताईएगा कि कौन से मसली आप लोग को अच्छा लगा आप लोग ने पूरी ब्लॉग देख लिए आपको मैं भी दिखाया मसली के घर और बहुत रदर का मसली भी दिखाया काफी अच्छा लगा और दोस्तों यहां के जो टिकेट के प्राइज है काफी ज़्यादा प्राइज है क्योंकि इतना प्राइज दरहना नहीं चाहिए था 30 रुपया काफी ज़्यादा है मैं जारकन सरकार से यहीं नहीं वदन करना चाहता हूं कि प्राइज को आप कम करें तो फ्रेंड्स आज की ब्लॉग यहीं एंडिंग करते हैं आई होप यह वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो करते लाइक एंड मेरे चैनल को करते सब्सक्राइब फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो में आपने की सपोर्ट और प्यार से तब तक के लिए बाबाई टेक केर